हेलो फ्रेंड्स, मैं पंकज वैष्णव एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के daily current affairs में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने आप सभी से वादा किया था कि daily current affairs को अब हम आपसे फेस टू फेस मिलकर डिस्कस करेंगे, पैनल पर लेकर आएंगे, तो इसी इनिशिएट को आज हम यहाँ पर आगे बढ़ा रहे हैं फ्रेंड्स, और आपके लिए अब daily current affairs इसी तरह से पैनल पर डिस्कस किया जाएगा ताकि मैं भी आपको नए नए फैक्ट बता पाऊं, नई नई चीजें करंट अफेयर की बता पाऊं और आप भी बहुत ही ब्रॉडली हर चीज को इजीली समझ पाएं, क्योंकि फेस एक्सप्रेशन से और कनेक्ट होकर फेस टू फेस बहुत अच्छी चीजें समझ में आती हैं, ये आप भी जानते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला इनिशिएट है फ्रेंड्स, तो देखते हैं लेट्स सी कि कैसा रिस्पॉन्स रहता है आप सभी का। मैं भी काफी एक्साइटेड हूं ये देखने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं बिना देर किए, क्योंकि काफी स्टूडेंट का एक कंसर्न था कि सर daily current affairs को आप 20 टू 25 मिनट में ही कवर करवाइएगा ताकि हमारा टाइम बचे। तो हम इस पर ध्यान रखेंगे कि हमारा daily current affairs आपको एक टाइम फ्रेम के अंदर ही मिल जाए। इसीलिए बिना देर किए हम शुरू कर देते हैं daily current affairs को, और आगे जो भी नए इनिशिएट लिए जाएंगे, एड ऑन किए जाएंगे, वो आपको टाइम के हिसाब से पता चल जाएगा। आइए आज के daily current affairs में हम 27 ऑफ फेब के सभी Current Affairs को यहाँ पर डिटेल में समझेंगे। जितने भी फैक्ट, जितने भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूं फ्रेंड्स, उनको नोट करते चलिएगा। daily current affairs की पीडीएफ आपको Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल पर और Crazy GkTrick के एप्लीकेशन में दोनों जगह पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, वहां पर जाकर, जाकर आप इसे ले सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आइए आज के Current Affairs का सबसे पहला important question, fourth Khelo India winter games 2024 की मेडल टेली में पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा? आई थिंक हमें पहले बात कर लेना चाहिए खेलो इंडिया विंटर गेम की। तो देखिए, इसके एक और गेम आपके दिमाग में आएगा, खेलो इंडिया यूथ गेम्स। भारत में खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत की गई थी 2018 में। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की बात करते हैं तो भारत में युवाओं में खेलों के प्रति जागरूकता फैलाना, जितना भी यूथ है उसे खेलों से जोड़ना खेलो इंडिया यूथ गेम्स का मुख्य उद्देश्य था। 2018 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसकी शुरुआत की थी और इसी के अंतर्गत 2020 में शुरू किया गया था खेलो इंडिया विंटर गेम्स। ओके, तो 2020 में शुरुआत हुई और अब 2024 में ये फोर्थ एडिशन है खेलो इंडिया विंटर गेम्स का। इस बार ये दो फेज में आयोजित किया गया है। फरवरी के फर्स्ट वीक में लेह, जो कि लद्दाख में स्थित है, यहां पर इसका आयोजन किया गया और सेकेंड फेज लास्ट वीक में जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया था गुलमर्ग में। दोनों यूनियन टेरिटरी है भारत की। ओके, तो फोर्थ खेलो इंडिया विंटर गेम्स से आयोजन हो चुका है। अब मेडल टेली में पहले स्थान पर आर्मी की टीम है, पहले चीज ये याद रखिएगा। लेकिन यहां पर देखिए स्टेट पूछा गया तो स्टेट में पहले स्थान पर आ जाता कर्नाटक स्टेट, क्योंकि कर्नाटक इंडियन आर्मी के बाद सेकंड स्थान पर है खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 की मेडल टेली। वैसे कुछ सेशंस पहले ही हमने इसे डिस्कस किया था, तब हमने इसके मैस्कॉट की बात की थी। मैस्कॉट शिनेशी, जिसे शान भी कहा गया था शॉर्ट में, यह हिम तेंदुए का एक प्रतीक है। यह मैस्कॉट बनाया गया था खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 का। तो बेसिक इंफॉर्मेशन आपको यहां पर कवर हो जाती है। अब मेडल टेली देखने जाते हैं तो फ्रेंड्स, पहले स्थान पर आर्मी की टीम है खेलो इंडिया विंटर गेम्स में। 21 मेडल इसने अपने नाम किए, जिसमें से 10 गोल्ड, 5 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज है। टॉप 3 तो हमको याद रखना चाहिए। सेकंड पर है कर्नाटका, स्टेट पूछा था तो ये हमारा आंसर है। इसने 11 मेडल अपने नाम किए, 9 गोल्ड और 2 सिल्वर, ब्रॉन्ज एक भी नहीं है। फिर आता है थर्ड पर महाराष्ट्र, इसने टोटल जीते हैं 22 मेडल, 7 इसमें से गोल्ड, 8 सिल्वर और 7 ब्रॉन्ज मेडल है। कौन से गेम्स हैं? फोर्थ खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024। शुरुआत की गई थी 2020 में, लेकिन अब चौथा एडिशन आयोजित किया गया जम्मू कश्मीर और लद्दाख में संयुक्त रूप से, दोनों यूनियन टेरिटरी। सेकंड क्वेश्चन, भारत के पीएम द्वारा भारत के सबसे लंबे केबल ब्रिज का इनॉग्रेशन किया गया। इस सबसे लंबे केबल ब्रिज का नाम क्या है? वैसे काफी सुर्खियों में है। भारत का सबसे लंबा cable bridge, cable stay bridge बोल सकते हैं आप इसे, इसे नाम दिया गया है सुदर्शन सेतु। पहले इसे सिग्नेचर सेतु के नाम से पुकारा गया था। शुरुआत में 2017-18 का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया था भारत के पीएम के द्वारा, और अब इसे इनोग्रेट किया गया है 2024 में, भारत के पीएम ने ही इनोग्रेट किया। ओके, कहां बनाया गया? तो यह बनाया गया है गुजरात के द्वारिका में। गुजरात का द्वारिका एक प्लेस है, यहां पर बनाया गया है। द्वारकाधीश मंदिर के लिए यह क्षेत्र जाना जाता है। अरब सी पर दो प्लेसेस को ये केबल ब्रिज जोड़ेगा। दो प्लेसेस कौन से हैं? तो एक तो ओखा है गुजरात का और दूसरा गुजरात का द्वारिका, जिसे कहा जाता है भेंट द्वारिका। तो ओखा और भेंट द्वारिका को जोड़ने वाला ब्रिज है भारत का सबसे लंबा केबल ब्रिज, नाम दिया गया सुदर्शन सेतु। टोटल लंबाई की बात करते हैं तो जो सी पर, सी के ऊपर जो इसकी टोटल लेंथ है वो 2.32 किलोमीटर, और इसको बनाने में जो खर्चा आया है वो 980 करोड़ रुपए ऑलमोस्ट इसको बनाने का खर्चा है। ठीक है, लेंथ याद रखना चाहिए आपको क्योंकि एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाता है। 2.32 किलोमीटर सुदर्शन ब्रिज की टोटल लेंथ है। पहले क्या होता था, यहां पर आप इमेज देखिए, आ, ओखा से जब भेंट द्वारिका जाना होता था द्वारकाधीश मंदिर के दर्शन के लिए तो नावों का सहारा लेना पड़ता था। इसमें क्या होता था कि चार पांच घंटे भी कभी-कभी लग जाते थे, तीन घंटे भी लग जाते थे। लेकिन अब इस ब्रिज के निर्माण से क्या होगा कि ये जो डिस्टेंस है बहुत कम हो जाएगी। इजीली वाहनों से, है ना, बस से, कार से इजीली 2.32 किलोमीटर के डिस्टेंस को तय करने में कितना टाइम लगेगा, पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट। तो आप समझ रहे बहुत कम डिस्टेंस हो जाती है इस ब्रिज के कारण। क्लियर? यहां पर देखिए सोलर पैनल भी लगाए गए हैं इस ब्रिज पर, ताकि रात में लाइटिंग जो है वो चलती रहे। और इन सोलर पैनल की विद्युत उत्पादन क्षमता की बात करें तो ये एक मेगावाट है। कितने मेगावाट? एक मेगावाट। ओके, तो ये भारत का सबसे लंबा केबल ब्रिज है जिसे नाम दिया गया है सुदर्शन सेतु, भारत के गुजरात में स्थित है। इसी के साथ भारत के पीएम ने गुजरात के राजकोट में गुजरात के पहले एम्स का भी इनॉग्रेशन किया। तो अगर कभी क्वेश्चन आपको ऐसा आ जाता कि गुजरात का पहला एम्स कहां स्थापित किया गया, तो आपको पता होना चाहिए ये राजकोट में स्थापित किया गया। क्लियर? इसके अलावा देखिए भारत के अदर ब्रिज की बात करें तो आपको इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना चाहिए। Highest railway bridge in the world, पूरे वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रेलवे ब्रिज हमने कुछ सेशंस पहले डिस्कस किया था, चिनाब नदी पर देखने को मिलता है जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। इसकी टोटल हाइट देखने जाए तो 359 मीटर और लेंथ देखें तो 1.3 किलोमीटर, ये हमने डिस्कस किया था। इसके अलावा कंट्री लॉन्गेस्ट सी ब्रिज की बात करें तो अटल सेतु मुंबई में है ना, मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ता है और इसकी टोटल लेंथ 21.8 किलोमीटर। ओके, अगर हम पर्टिकुलर प्लेस देखने जाते हैं तो मुंबई के सेवारी को जोड़ता है न्हावा शेवा से, जो कि राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इन शॉर्ट देखने जाते हैं तो मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ता है। लेंथ इंपॉर्टेंट है हमारे लिए 21.8 kilometre. Country longest sea bridge कौन सा? अटल सेतु। इसके अलावा एक और लॉन्गेस्ट ब्रिज इन इंडिया, सड़क नदी ब्रिज सबसे बड़ा इंडिया का कौन सा है? तो ये भूपेंद्र हजारिका सेतु है, जो कि असम और अरुणाचल प्रदेश राज्य में आ, ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है लोहित नदी, इस पर स्थित है। यहां पर आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे मैं आपके लिए छोड़ के जाता हूं, ये जरूर बताइएगा कमेंट में कि ब्रह्मपुत्र नदी किसकी, आ, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थान कहां पर है और इसकी लेंथ भी बताइएगा कि कितनी लंबी है। ओके, बीच में ही मैंने आपको क्वेश्चन ऑफ द डे दे दिया। यहां पर हम भूपेंद्र हजारिका ब्रिज की बात करें तो ये 9.15 किलोमीटर लंबा है, आपको याद रखना चाहिए। लॉन्गेस्ट ब्रिज इन इंडिया, ठीक है, नदी पुल, नदी सड़क पुल सबसे बड़ा भूपेंद्र हजारिका सेतु लोहित नदी पर है, भारत के पूर्वी राज्य में।
अगला क्वेश्चन, 25 फरवरी को किस राज्य में अट्टुकल पोंगाला उत्सव का आयोजन किया गया? देखिए आपको नाम से ये तो समझ में आएगा कि यह दक्षिण भारत का कोई उत्सव है, है ना, नाम वैसा ही है। अब पोंगल त्योहार आपको यहीं से मिल जाएगा, कुछ ना कुछ अंदाजा लग जाएगा। अट्टुकल पोंगाला फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है भारत के केरल राज्य में। है क्या? तो देखिए केरल के तिरुवनंतपुरम में एक मंदिर है, अट्टुकल भगवती मंदिर, ठीक है, मंदिर। ये मंदिर यहां पर अट्टुकल जो है ना वो भगवती पार्वती को इंडिकेट करता है। भगवती पार्वती का एक मंदिर है अट्टुकल भगवती मंदिर। यहां पर इस उत्सव को सेलिब्रेट किया जाता है महिलाओं के द्वारा। यहां पर इसकी विशेषता है कि केवल महिलाओं के द्वारा ही सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि इस मंदिर में केवल महिलाओं को ही प्रवेश। पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा महिला उत्सव है अट्टुकल पोंगाला उत्सव, भारत के केरल राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है। दस दिन तक चलता है। Guinness book of world record में इसका नाम दर्ज है। 2009 में 25 लाख महिलाओं ने पार्टिसिपेट किया था इस फेस्टिवल में, तो Guinness book of world record भी है इसके नाम अट्टुकल पोंगाला उत्सव। यहाँ पर अट्टुकल का मतलब हो गया भगवती पार्वती, और पोंगाला इसका मतलब होता है उबालना। अब क्या उबालना? तो पोंगला, पोंगला का मतलब होता है भोग, भोग मतलब खीर, ओके, चावल और दूध से बनाई जाती है पोंगला। ये भोग है जो कि माता पार्वती को चढ़ाया जाता है, उसको उबाल के बनाया जाता है। तो ये फेस्टिवल हो गया अट्टुकल पोंगाला फेस्टिवल, भारत के केरल राज्य में दस दिन तक सेलिब्रेट किया जाता है। आप यहां पर देखेंगे तो ये सब देखिए क्या कर रहे हैं, ये उबाल के बना रहे हैं पोंगला को, मतलब भोग को, खीर का भोग है। क्लियर? तो आयोजन अट्टुकल भगवती मंदिर पर किया जाता है। किस माह में? मलयालम कैलेंडर के कुंभम महीने में। कैजुअली हम अगर हम ग्रेगोरियन कैलेंडर देखते हैं, जो हम फॉलो करते हैं English कैलेंडर, तो उसमें ये आता है फरवरी मंथ में। कितने दिन चलने वाला उत्सव है? अगर क्वेश्चन ये आता तो ये दस दिन तक चलने वाला फेस्टिवल है। क्लियर? हाल ही में आयोजित अन्य फेस्टिवल की भी बात कर लें तो सेक्रेनी उत्सव हमने कुछ सेशंस पहले डिस्कस किया है, नागालैंड की अंगामी जनजाति सेलिब्रेट करती है। समक्का सरल्ला, अ, सरक्का मेदाराम जतारा उत्सव है ना, तेलंगाना राज्य में कोया जनजाति के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। पढ़ा था इसको भी हमने, ठीक है, किस राज्य में? क्वेश्चन ये तेलंगाना। इसके अलावा हिजला मेला ये सेलिब्रेट किया जाता है झारखंड में, मयूराक्षी नदी पर जनजाति मेला है झारखंड का। और ग्यारहवां इंटरनेशनल कठपुतली फेस्टिवल चंडीगढ़ में आयोजित किया गया था। कुछ सेशंस पहले ही हमने इनको डिस्कस किया। आगे 25 फरवरी को भारत और किस देश के मध्य में संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन 2024 शुरू हुआ है? तो देखिए जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज धर्म गार्जियन की बात करें तो ये आयोजित की जाती है इंडिया और जापान के मध्य में। इंडिया और जापान दोनों के मध्य में धर्म गार्जियन की शुरुआत की गई थी 2018 में।
जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। ओके, 2018 में शुरू की गई और अब 2024 में इसका फिफ्थ एडिशन है। कौन सा? फिफ्थ एडिशन। कहां आयोजित हो रहा है? राजस्थान में एक महाजन पोस्ट है, वहां पर, या महाजन एक इंडियन आर्मी की पोस्ट है, वहां पर इसका आयोजन किया जा रहा है। 25 फरवरी को शुरू हुआ है और 9 मार्च तक इसका आयोजन किया जाएगा राजस्थान में। ठीक है, तो धर्म गार्जियन से क्वेश्चन आता है कि किसके मध्य आयोजित की जाने वाली जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, तो भारत और जापान दोनों देशों के मध्य में सैन्य ताकत को मजबूत करना, आपसी सहयोग स्थापित करना धर्म गार्जियन को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। क्लियर? भारत और जापान के मध्य में इस मिलिट्री एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है। जो अदर मिलिट्री एक्सरसाइज या अदर वॉर एक्सरसाइज इंडिया और जापान के मध्य में आयोजित की जाती है उनको आपको याद रखना चाहिए। इसमें जिमेक्स इंडियन नेवी और जापान की नेवी के मध्य आयोजित किया जाता है। वीर गार्जियन दोनों की एयरफोर्स के बीच में और शिन्यू मैत्री भी दोनों देशों की, भारत और जापान की एयरफोर्स के मध्य में आयोजित किया जाने वाला वॉर एक्सरसाइज है। क्लियर? धर्म गार्जियन से हमारा क्वेश्चन था, तो ये भी इंडिया और जापान के मध्य में आयोजित होती है 2024 में फिफ्थ एडिशन। अगला, थाईलैंड में आयोजित BWF para badminton world championship 2024 की मेडल टेली में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो देखिए 2024 में थाईलैंड के पटाया में इसका आयोजन किया गया है। कहां पर? Pattaya. Para badminton world championship है, सबसे पहली बार शुरुआत की गई थी इसकी 1998 में। ठीक है, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन इसका आयोजन करवाती है, बैडमिंटन की सबसे बड़ी संस्था है पूरे वर्ल्ड में। 1998 में इसकी शुरुआत की गई थी और दो साल में क्योंकि एक बार आयोजन होता है इसलिए 2024 में यह फोर्टीन्थ एडिशन है, याद रखिएगा। किसका? पैरा बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप का। क्लियर? आयोजन हुआ है थाईलैंड के पटाया में और मेडल टेली में इंडिया रहा तीसरे स्थान पर। आंसर मिल गया, पूरी डिटेल देखेंगे, ठीक है, मेडल टेली की। तो फर्स्ट स्थान पर रहा चाइना। चाइना ने टोटल 23 मेडल अपने नाम किए, इनमें से 13 गोल्ड, 5 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज। सेकंड पर हो जाता है इंडोनेशिया, जिसने 9 मेडल अपने नाम किए, 3 गोल्ड, 5 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज। इसके अलावा इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया इस मेडल टेली में 18 मेडल के साथ तीसरे स्थान पर रहा। सारे मेडल इंडिया के आपको याद रखना होना चाहिए। 3 है हमारे पास गोल्ड, 4 है सिल्वर और 11 है हमारे पास ब्रॉन्ज मेडल। ओके, आगे आइए, अब भारत के जो मेडल विनर हैं उनकी बात कर लें, ठीक है, जो गोल्ड लेकर आए केवल उनको देखेंगे, सब तो पूछे नहीं जाते एग्जाम में। तो देखिए कृष्णा नागर ये गोल्ड लेकर आए एस एच सिक्स कैटेगरी में, प्रमोद भगत ये एस एल थ्री कैटेगरी में गोल्ड लाए और सुहास यथिराज ये गोल्ड लेकर आए हैं एस एल फोर कैटेगरी। अब आपको कंफ्यूज करेंगे ये कैटेगरी, तो मैं आपको बता दूं जो पैरा बैडमिंटन होते हैं उसमें अलग-अलग तरह से जो फिजिकली चैलेंज्ड जितने भी बैडमिंटन प्लेयर होते हैं उनके लिए अलग-अलग कैटेगरी डिसाइड होती है, ठीक है ना। तो ये अलग-अलग कैटेगरी है, आप छोड़ सकते हैं, लेकिन आपको ये याद रखना चाहिए कि ये सारे भारत के पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं। क्वेश्चन यहीं से आएगा। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की बात करें जो कि बैडमिंटन खेलों का आयोजन करवाने वाली वर्ल्ड की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसकी स्थापना 1934 में की गई थी। मलेशिया के कुआलालंपुरम में इसका हेडक्वार्टर स्थित है और डेनमार्क के पॉल एरिक इस संस्था के हेड है, प्रेसिडेंट के पद पर है। क्लियर। अगला, सिंधु जल संधि के अंतर्गत आने वाली किस नदी पर शाहपुर कंडी बांध बनाया गया है? तो ये काफी सुर्खियों में फ्रेंड, शाहपुर कंडी डैम इसका निर्माण किया गया है भारत में रावी नदी पर। कहां पर? तो भारत के पंजाब राज्य में है पठानकोट, ठीक है, यहीं पर रावी नदी में शाहपुर कंडी डैम बनाया गया है। वैसे इस डैम के लिए सबसे पहली बार जम्मू कश्मीर और पंजाब राज्य में एक ट्रीटी हुई थी 1979। इस ट्रीटी के आधार पर 1982 में इसका फाउंडेशन स्टोन रखा था उस वक्त की भारत की पीएम इंदिरा गांधी, और अब जाकर 2024 में इसको पूरा किया जा पाया है। बहुत टाइम लग गया हालांकि, क्योंकि बहुत सारे हर्डल थे, लेकिन अब पूरा किया गया। इसके तहत अब भारत रावी नदी के पानी को पाकिस्तान में जाने ही नहीं देगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है एक ट्रीटी हुई थी, इंडस वाटर ट्रीटी या एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है 1960 में, इंडस वाटर एग्रीमेंट। ये 1960 में भारत और पाकिस्तान के मध्य में हुआ था, जिसमें से तीन जो सिंधु नदी की और उसकी सहायक नदियां हैं, तीन नदी का पानी इंडिया के पास था, इंडिया को तीन नदी के पानी का अधिकार था और तीन नदी के पानी का अधिकार दिया गया था पाकिस्तान को। आगे बात करेंगे नदियां कौन सी। तो अभी तो हमको यह पता चल गया कि शाहपुर कंडी डैम किस नदी पर स्थित है, तो आपको पता होना चाहिए रावी नदी पर बनाया गया है, पंजाब के पठानकोट। यह है डैम, और अगर आप यहां पर मैप देख रहे हैं तो यह रावी नदी पर पंजाब राज्य में, ठीक है। इंडस वाटर एग्रीमेंट के तहत रावी, सतलज और ब्यास, इन तीन नदियों का पानी इंडिया को मिलना था और तीन नदियों का पानी सिंधु, झेलम और चिनाब ये पाकिस्तान को मिल रहा था, ये बंटवारा हुआ। अब रावी नदी का पानी किन्हीं कारणों से अभी तक देखिए पाकिस्तान में जा रहा, तो अब हमने एक पर्टिकुलर बड़ा डैम बनाया है पंजाब के पठानकोट में, शाहपुर कंडी डैम, ठीक है। 55.5 मीटर इसकी हाइट है और इसके अलावा हाइड्रो पावर स्टेशन स्थापित किया गया है, जल विद्युत केंद्र 206 मेगावाट का। इसमें से ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट जो इलेक्ट्रिसिटी है वो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी को दी जाएगी, क्योंकि नदी का बहाव क्षेत्र उस यूनियन टेरिटरी में। तो हमारा क्वेश्चन शाहपुर कंडी डैम से था, तो आपको याद रखना चाहिए पठानकोट जो कि पंजाब राज्य में है, इस पर बनाया गया है भारत। यहीं पर रंजीत सागर डैम भी है पठानकोट में ही, रावी नदी पर, इसे भी याद रखिएगा। 26 फरवरी को 533 अमृत भारत स्टेशन का शिलान्यास किया गया। अमृत भारत स्टेशन योजना कब शुरू की गई थी? तो देखिए भारत के पीएम ने 26 फेब को 533 अमृत भारत स्टेशन का शिलान्यास किया है, फाउंडिंग स्टोन रखा है। ये अगर योजना की बात करते हैं ना तो इसकी शुरुआत लास्ट ईयर हुई थी 2023 में। भारत की रेलवे मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक योजना है अमृत भारत स्टेशन योजना। भारत के जितने भी रेलवे स्टेशन है उन्हें मॉडर्नाइज किया जाना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है, आधुनिकीकरण करना, ठीक है। जो रेस्ट रूम है, इसके अलावा जो वेटिंग रूम है जितने भी यात्री है उनके लिए वाईफाई की सुविधा देना, स्टेशन को मॉडर्न बनाना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। अब 26 फरवरी को 533 अमृत भारत स्टेशन का आ, फाउंडिंग स्टोन रखा है भारत के पीएम ने। योजना की बात की गई है कि यह कब शुरू की गई थी, तो अमृत भारत स्टेशन योजना 2023 में शुरू की गई थी, ठीक है ना। एक आधुनिक रेलवे स्टेशन बनाया जाना इस योजना का उद्देश्य। अगला क्वेश्चन, पद्मश्री और गजल गायक पंकज उधास का निधन हो गया, इन्हें किस वर्ष पद्मश्री प्रदान किया गया था? तो आपने गाना सुना होगा चिट्ठी आई है, है ना, तो ये गाना किसने गाया है? काफी फेमस है। आ, जो मूवी है, मुझे मूवी का नाम तो एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, कमेंट में बताइएगा कि मूवी का नाम क्या है, ठीक है। इसमें वो गाना भी पंकज उधास ही गा, गाते हुए दिखाई देते हैं। तो इनका हाल ही में देखिए लंबी बीमारी के बाद फ्रेंड्स निधन हो गया है। संगीत के क्षेत्र में या कला के क्षेत्र में इनके योगदान के कारण इन्हें 2006 में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। इंडियन गवर्नमेंट ने पंकज उधास को 2006 में पद्मश्री दिया था। किस क्षेत्र का? कला के क्षेत्र का, ठीक है ना। तो 26 फरवरी को गजल गायक पंकज उधास का 72 वर्ष की आयु में लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। इनका जन्म की बात करते हैं तो गुजरात के जैतपुर में इनका जन्म हुआ था, स्थान याद रखना पड़ेगा आपको, गुजरात में जन्म हुआ था और इन्हें पद्मश्री दिया गया था 2006 में। इमेज आप देख सकते हैं, आप पहचान गए।
अदर जो निधन हुए हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, अगर हम उनकी बात करते हैं तो देखिए फिल्म डायरेक्टर और national award winner Kumar Shahani का भी हाल ही में निधन हुआ है, ये भी बहुत ही लेटेस्ट न्यूज है, याद रखिएगा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर लॉयर का भी निधन हुआ है, पद्म विभूषण भी मिल चुका है इन्हें, फली एस नरीमन, इन्हें कुछ सेशंस पहले हमने डिस्कस किया है। लोकप्रिय रेडियो होस्ट अमीन सयानी का भी कुछ समय पहले निधन हुआ था। डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हुआ था, जो कि भारतीय शास्त्रीय संगीत गायिका है किराना घराने की, और वेद प्रकाश नंदा, इन सभी को हमने डिस्कस किया था कुछ सेशन पहले। भारतीय अमेरिकी कानूनी शिक्षाविद वेद प्रकाश नंदा, ओके। अब निधन हुआ है पंकज उधास का, गायक थे, कला के क्षेत्र में 2006 में इन्हें पद्मश्री दिया गया था, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगभग मैंने आपको बता दिए हैं, ये लास्ट के हैं, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हमें देख लेना चाहिए क्योंकि न्यूज है और हो सकता है एग्जाम में हमसे पूछी जाए। देखते हैं किस भारतीय स्क्वैश खिलाड़ी ने कनाडा में good fellow classic PSA challenger tour का खिताब जीता है। तो कनाडा में देखिए स्क्वैश की एक प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था जिसका नाम था good fellow classic PSA challenger tour प्रतियोगिता, ये जीती है भारत के अभय सिंह ने। आंसर ए हो जाता। देखिए क्वेश्चन अगर ऐसा पूछे कि अभय सिंह किस खेल से संबंधित खिलाड़ी है, तो आपको याद रखना चाहिए ये भारत के स्क्वैश खिलाड़ी। किस राज्य से बिलोंग करते हैं, तो भारत के तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं, ठीक है। एशियाई गेम्स 2022 जो कि चीन के हांगझू में आयोजित किए गए थे फ्रेंड्स, इसमें टीम स्पर्धा में, टीम इवेंट में इन्होंने स्क्वैश में गोल्ड जीता था, और जो मिश्रित युगल हुआ था उसमें भी इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। किसमें? स्क्वैश में। तो किसके खिलाड़ी हैं? अभय सिंह स्क्वैश के खिलाड़ी। अब इन्होंने देखिए कनाडा में good fellow classic PSA challenger tour जो कि स्क्वैश की प्रतियोगिता है, इसका खिताब अपने नाम। लास्ट क्वेश्चन देखें, आइए। हाल ही में किस राज्य में राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा संस्थान का उद्घाटन किया गया? तो भारत के पीएम ने हाल ही में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी का इनोग्रेशन किया है भारत के महाराष्ट्र राज्य। वैसे दो अलग-अलग चीजों का इनोग्रेशन हुआ है। देखिए महाराष्ट्र में 25 फरवरी को सबसे पहली बार राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा संस्थान महाराष्ट्र के पुणे में स्थापित किया गया, ठीक है। और इसके अलावा यहां पर आपको याद रखना चाहिए कि national institute of naturopathy English में पूछा जाता है एग्जाम, तो इसको English में ही नाम को याद रखिए, ठीक है ना। इसका स्थापना की है, इनोग्रेशन किया है महाराष्ट्र के पुणे में। और इसके अलावा भारत के पीएम ने केंद्रीय योग और प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान की स्थापना या इनोग्रेशन किया हरियाणा के झज्जर में।
दोनों ही संस्थाओं को इनोग्रेट करने के उद्देश्य की बात करें तो भारत में आयुष चिकित्सा या प्राकृतिक चिकित्सा को बढ़ावा देना, है ना। नेचुरोथेरेपी आप इसको बोल सकते हैं। नेचर का यूज करके किसी भी बीमारी पर विजय प्राप्त करना। नेचर का यूज काफी अलग-अलग तरीके से हो सकता है, यूनानी पद्धति, योगा, है ना। तो नेचर का यूज करते हुए किसी भी डिसीज को ठीक करना, बीमारी को ठीक करना, इसका मुख्य उद्देश्य है। क्लियर, समझ में आ गया? तो यह हमारा लास्ट क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या था एक बार फिर देख लेते हैं। क्वेश्चन था, हाल ही में किस राज्य में राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा संस्थान का इनोग्रेशन किया गया? तो यह महाराष्ट्र के पुणे में स्थापित किया गया। क्लियर? आज के सेशन में हमने फैक्ट शीट को और रिवीजन को यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि टाइम फ्रेम से हो सकता है लेक्चर बाहर चला जाए। तो जैसा भी आगे हमारा स्टेप होगा मैं आपको बता दूंगा, और हो सकता है मैं आपको दो दिन का रिवीजन अगले सेशन में कंटिन्यू कराऊं, आज का भी और कल का भी। ओके, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और जैसा भी आपका कोई और सुझाव हो तो आप कमेंट में उस सुझाव को भी दे सकते हैं। और इसके अलावा क्वेश्चन ऑफ द डे, अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा तो आपको बीच में पता चल गया होगा, तो उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। फिर मुलाकात करेंगे कल के सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।